हेलो दोस्तों, तो चलिए आज बनाते घर पर ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी gulab jamun की recipe, जिसका टेस्ट बिल्कुल मार्केट वाली gulab jamun टाइप में रहेगा और ये बहुत ही ज़्यादा इजी है बनाना और इसे कोई भी बना सकता है बिना फेल हुए। तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी recipe है, तो एंड तक ज़रूर देखना। तो gulab jamun बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक पैन को चढ़ा दिया, उसमें डाला है वन बॉल दूध और जो फ्लेम है वो बिल्कुल ऑफ रखना है। उसके पहले हमें सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड करना है, उसके बाद फ्लेम को ऑन करना है। तो इसमें मैंने डाल दिया है एक चम्मच घी, साथ ही में हम इसमें अभी डालेंगे दो चम्मच सूजी यानी कि रवा। तो दो छोटी चम्मच ही सूजी डालना है इसमें। उसके बाद हम इसमें one bowl milk powder add कर देंगे। milk powder का जो gulab jamun बनाते हैं ना, तो उसका टेस्ट बिल्कुल मार्केट वाला gulab jamun के जैसा टेस्ट रहता है। तो अब हम सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और फ्लेम को ऑफ ही रखना है, ऑन करके नहीं मिक्स करेंगे वरना जो है वो लम्स रह जाएगा मिक्सचर में। तो पहले हम इसे अच्छे से मिक्स कर देते, लम्स फ्री कर देते, उसके बाद गैस को ऑन करेंगे। तो ये देखिए सारे इंग्रेडिएंट्स को बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है मैंने। उसके बाद हम गैस को ऑन कर देते हैं। ठंडा दूध में मिक्सचर मिक्स करने से बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाता है। अब मैंने फ्लेम को ऑन कर दिया है और फ्लेम को हमें मीडियम में रखना है और साथ ही में ये जो मिक्सचर है ना उसे स्टर करते हुए थोड़ा सा गाढ़ा करना है। तो ये जो मिक्सचर हम बना रहे हैं उसे आपको कंटिन्यूअसली चलाते रहना है जिससे कि वो चिपके ना, और बहुत ही अच्छे से इसे मिक्स कर देना है और तब तक मिक्स करना है जब तक ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। इस तरह से इसका जो टेक्सचर है वो इतना गाढ़ा हो जाए, थिक टेक्सचर में कन्वर्ट हो जाए और पैन भी बहुत अच्छी तरह से छोड़ दे। तो ये देखिए आप इसे पाँच मिनट तक इस तरह से मीडियम फ्लेम में स्टर करेंगे ना तो इस तरह का इसका टेक्सचर बन जाएगा और ये परफेक्ट टेक्सचर बन चुका है। तो अब हम फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसे थोड़ी देर तक ठंडा कर देते हैं। तो ये ये जो हमने यहाँ पे मिक्सचर बनाया है ना वो आपको मीडियम फ्लेम में ही बनाना है, हाई फ्लेम नहीं करना है। तो जब तक मिक्सचर ठंडा हो रहा है तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे वन बॉल चीनी लिया है और हाफ बॉल हम इसमें पानी डालेंगे। तो अगर आपको चाशनी थोड़ा कम लगेगा तो आप चाशनी बढ़ा सकते हैं, पर ये याद रखिएगा कि जितना हम चीनी लेंगे उसका आधा हमें इसमें पानी डालना है। तब हम इसे बॉईल कर लेते हैं और इसे जो है वो हमें एक तार की चाशनी बनाकर तैयार करनी है। तो अगर आपको चाशनी बनाने में थोड़ा दिक्कत होगा तो नॉर्मल चीनी को पिघला लीजिएगा, तब तक ये चाशनी तैयार हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे दो इलायची इसमें डाल दिया है टेस्ट के लिए। आप चाहे तो इसमें जो केवड़ा वाटर वगैरह आता है, रोज़ वाटर डाल सकते हैं, उससे टेस्ट जो है वो थोड़ा और इन्हेंस हो जाता है। तो ये देखिए चाशनी परफेक्ट बनकर तैयार हो चुकी है, पूरी चीनी पिघल गई है। तो अब हम फ्लेम को ऑफ कर देते और इसे अलग से रख देते। उसके बाद हम आगे के रसगुल्ला बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करते।
तो ये जो है मिक्सचर हमने बनाया था ना, वो पूरा ठंडा हो चुका है। तब हम इसमें ऐड कर देंगे तीन चम्मच मैदा। तो मैदा हम इसमें इसलिए ऐड कर रहे हैं कि ये अच्छी तरह से बाइंड हो जाए और जब हम इसे तले तो ये फट ना जाए। तो यहाँ पे मैंने तीन छोटी चम्मच मैदा ऐड कर दिया है और साथ ही में हम इसमें हाफ़ teaspoon baking powder डाल देंगे। अगर आप बेकिंग सोडा डालते हैं तो वो वन फोर्थ teaspoon डालना है और अगर Baking powder डालते तो हाफ़ teaspoon डालना है। तो थोड़ा सा बस पानी इसमें डाल करके सारे मिक्सचर को हम मिक्स कर देते और एक परफेक्ट डो बना लेते। तो ये मिक्सचर को मिक्स करते टाइम ना आप बहुत ही अच्छी तरह से इसे मथ लीजिएगा, मतलब बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा जिससे कि इसका जो टेक्सचर है वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हो जाए। तो ये देखिए कितने अच्छी तरह से डो बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम इसकी बॉल्स बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे छोटा-छोटा ही बॉल बना रही हूँ क्योंकि जब हम इसे तलेंगे या फिर ये रस में जाएगा ना तो ये खिलेगा। तो आप अपने हिसाब से इसका साइज़ जो है वो बड़ा छोटा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सारा बॉल्स जो है वो बना करके तैयार कर लिया है। और मैंने ना थोड़ा लंबा वाला जो रसगुल्ला आता है gulaab jamun, उसका भी शेप दे दिया है। तो अब हम यहाँ पे तेल गरम करेंगे। तो तेल को ना हमें लो फ्लेम में ही गरम करना और ज़्यादा उबला हुआ खौला हुआ तेल नहीं रहना चाहिए। तो एक रसगुल्ला पहले हम इसमें डाल करके चेक कर लेते हैं कि रसगुल्ला जो है वो फट नहीं रहा है। अगर वो नहीं फटेगा तो अब हम उसे उसके बाद जो सारा रसगुल्ला हमने बनाया है वो हम इसमें ऐड करेंगे और तलेंगे। लेकिन और अगर रसगुल्ले में क्रैक आ रहा है तो आप उसमें थोड़ा सा और मैदा डाल करके उसे स्मूथ कर सकते हैं। जो हम इस तलेंगे ना वो आपको लो फ्लेम में तलना है और फ्लेम को मीडियम भी नहीं रखना और ना ही हाई रखना है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से जो पहला रसगुल्ला डाला था वो ऊपर आ गया है, तेल में तलने लगा है। उसके बाद मैंने यहाँ पे सारा जो रसगुल्ला था वो डाल दिया है और उसके बाद ना हमें इसे स्टर नहीं करना है। जब सारा रसगुल्ला तेल के ऊपर आ जाए, ऊपर छलाने लगे, तब आपको कोई भी चम्मच ले लीजिए या फिर आप कढ़ाई को ही हल्के हल्के से हिला सकते या फिर इस तरह से चम्मच से तेल को हिला सकते हैं। रसगुल्ले को नहीं हिलाना है वरना वो एक दूसरे में सेट करके फट जाएगा। तो आप साइड साइड से बस इस तरह से तेल को हिला दीजिएगा थोड़े थोड़े देर में, जिससे कि रसगुल्ला जो वो घूमते रहेगा और चारों तरफ से पक जाएगा। या फिर आप चाहे तो कढ़ाई को थोड़ा थोड़ा देर में हिलाते रह सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा कलर आने लगा है। जब कलर आ जाए ना तब आप रसगुल्ले को हिला सकते हैं क्योंकि वो उस टाइम तक बहुत ही अच्छे से पक चुका होगा और वो क्रैक नहीं होगा। तो बस एक बार रंग आ जाएगा, उसके बाद हम इसे तेल से बाहर निकाल देंगे। तो आप देखिए कितने अच्छी तरह से रंग आ चुका है, बहुत ही अच्छी तरह से। तो इसी तरह सारे gulaab jamun को हम लो फ्लेम में तल लेते हैं।
उसके बाद हमने जो यहाँ पे चाशनी बनाया है ना, उसे बहुत ही अच्छी तरह से गर्म करना है। उसके बाद ही gulab jamun ऐड करना है इसमें। अगर ठंडा चाशनी में gulab jamun अगर हम लोग डाल देंगे तो चाशनी जो है वो अंदर तक नहीं घुस पाएगा, तो इसलिए गर्म कर लेना है अच्छी तरह से चाशनी को। उसके बाद ही सारे रसगुल्ले को उसमें ऐड करना। अब हमें इस रसगुल्ले को ना चार से पाँच घंटे तक रेस्ट करने के लिए रहने देना है, क्योंकि इसमें रस भी अंदर तक घुसना चाहिए, तो थोड़ा देर टाइम तो इसे देना होगा। तो देखिए, देख सकते हैं आप कितनी अच्छी तरह से इसका कलर भी आया और बहुत ही अच्छी तरह से ये खिल भी चुका है। तो अगर आपका जो gulab jamun है ना उसमें रस नहीं घुसते या फिर आप ठंडा रस में चाशनी में gulab jamun डाल देते तो आप इस तरह से इसे बॉयल कर सकते हैं gulab jamun के साथ ही। बहुत ही अच्छी तरह से इस पर रस घुस जाएगा और gulab jamun भी है वो खिल जाएगा। लेकिन अगर आप ठंडे में डालते हैं तभी आपको ऐसा करना है कि आप चाशनी में ही gulab jamun को एक बार बॉयल कर लीजिए। तो ये देखिए कितनी अच्छी तरह से gulab jamun जो है वो बनकर तैयार हो चुका है और इसका टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा यम्मी था, बिल्कुल जो मार्केट में मिलता है ना उसी टाइप में मिठास हो गया या फिर देखने में सब कुछ बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट है। तो चलिए, वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और ये recipe बनाइए और ट्राई करिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको ये gulab jamun की recipe कैसी लगी। बाय।